Hi friend, Tony ka aquarium में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं बहुत Dinon ke bad आया हूँ, तो चलिए आज मैं मछलियों का अपडेट आपको दिखाने वाला हूँ।
मेरे बहुत सारे फ्रेंड के कमेंट आ रहे थे कि आपका जो फ्राई था वो कितने बड़े हुए हैं, बैलून मॉली के फ्राई कितने बड़े हुए हैं, जो Zebra Molly जो कि मार्बल मॉली जिसे कहते हैं उसके बच्चे कितने बड़े हुए। तो ये सब कमेंट बहुत दिनों से आ रहा था और मेरा थोड़ा सा छोटा सा एक्सीडेंट होने के कारण मैं वीडियो नहीं बना पा रहा था। तो आज मैं फिर से अपडेट आ चुका हूं दोस्तों, और आपको हर दिन वीडियो मिलता रहेगा। तो ये देखिए दोस्तों, मेरे बच्चे जो मॉली के हैं, मार्बल मॉली के, Zebra Molly और बैलून मॉली, जितने भी बच्चे हैं सभी बड़े-बड़े हो चुके हैं और इसका मैं अपडेट आज मैं दे रहा हूँ। देखिए मैं आपको निकाल के दिखाता हूँ। ये देख सकते हो, ये छोटे-छोटे जो बच्चे हैं ये बड़े हो चुके हैं। ये बैलून मॉली है दोस्तों, ये देख सकते हो, ये बैलून मॉली का बच्चा है, ये भी बड़ा हो चुका है। सभी बड़े हो चुके हैं, जो कि मैंने इसे ब्रीडिंग से तैयार किया है। तो इस ब्रीडिंग की वीडियो अगर आप लोगों को देखना है तो मेरे चैनल में जाकर देख सकते हो। और मैं अभी आपको मार्बल मॉली के बच्चे दिखाऊंगा जो कि बहुत ही बड़े-बड़े हो चुके हैं। तो चलिए दोस्तों, अगर आप लोग नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को एकदम अंत तक देखना, इससे आपको हर चीज़ समझ में आएगा। तो ये देखिए दोस्तों, ये गप्पी का फ्राई था जो कि अभी भाग गया। और ये देख सकते हो, ये मार्बल मॉली है जो कि ये बड़ा हो चुका है। और ये भी एक गप्पी का फ्राई है, देख सकते हो कितना बड़ा हो चुका है। इसीलिए मैं आप लोगों को पहले अपना अपडेट दिखा दे रहा हूँ कि मेरे जितने भी फ्राई थे वो बड़े-बड़े हो चुके हैं, जो कि अब बड़े मछलियों के साथ रहना चालू कर चुका है दोस्तों। और इसका अपडेट मैं आपको नहीं दे पाया था क्योंकि जितने भी बड़े फ्राई थे उसे मैं अचानक से इसमें डाल दिया, उस टाइम मैं आप लोगों को अपडेट नहीं दे पाया। तो आज मैं उसको दिखा रहा हूँ। ये देख सकते हो, ये सब छोटे-छोटे जो फ्राई हैं ये सब सब मेरे ब्रीडिंग से तैयार किया हुआ फ्राई है, जो कि मैं हर दिन ब्रीडिंग दिखाता रहता हूँ। ये देख सकते हो, ये जंबो मॉली का बच्चा था, जो कि कुछ दिन पहले मैंने जंबो मॉली का जो ब्रीडिंग सेटअप दिखलाया था, ब्रीडिंग करवाया था, वो उसका बच्चा है दोस्तों। देख सकते हो, ये मार्बल मॉली है दोस्तों, देख सकते हो, जिसे Zebra Molly भी कहते हैं। तो ये भी बड़े-बड़े हो चुके हैं। तो मैं इसे निकाल के दिखाता हूँ दोस्तों, इसका कितना खूबसूरत पैटर्न आया हुआ है। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं इसे पकड़ लेता हूँ। देखिए ये कितना बड़ा हो चुका है और इसका कलर और पैटर्न देख सकते हो। ये देखिए दोस्तों, ज़बरदस्त पैटर्न आया हुआ है। और ये सब सब मेरा ब्रीडिंग से तैयार किया हुआ है, जो कि मैं घर पे ही तैयार करता हूँ। ये देखिए दोस्तों, कितना खूबसूरत पैटर्न है। और ये फ्राई अब बड़ा हो चुका है, बड़े मछलियों के साथ रहने के लिए तैयार है। तो इसी तरीके से आप लोग भी घर पे मछली पाल सकते हो। ये मेरा टेरेस के ऊपर है पॉन्ड, और इस पॉन्ड को मैंने बनाना सिखाया है, आप लोग जाके देख सकते हो मेरे वीडियो में कि मैं किस तरीके से पॉन्ड को बनाना सिखाता हूँ। और आप छत पे मछली पाल सकते हो, घर पे मछली पाल सकते हो, aquarium नहीं है फिर भी पाल सकते हो। और एक देखिए दोस्तों, ये और एक मार्बल मॉली को मैंने पकड़ा है, ये दूसरा पैटर्न है, ये सिल्वर पे ब्लैक का है, वो वाइट पे ब्लैक का था। तो ये सब बच्चे आप लोगों को कैसा लगा दोस्तों कमेंट कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल में अगर आप लोग नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल आइकन को दबा देना, ताकि आपको हर दिन नोटिफिकेशन मिले और आप लोग इस तरीके से मछली पाल सकते हो। तो मैं कल अपडेट दूंगा, जो कि मेरा छोटे-छोटे फ्राई है उसका अपडेट दे दूंगा। ये देख सकते हो दोस्तों, ये पेंसिल फिश कुछ दिन पहले जो मैंने लाया था, ये पेंसिल फिश के बच्चे हैं जो कि पेंसिल के जैसे पतले पतले होते हैं। तो उसका भी वीडियो दिया हुआ आप लोग जाके देख सकते हो। सभी का वीडियो मेरा चैनल में डाला हुआ दोस्तों। आप लोग अगर मछली लवर हो तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल आइकन को दबा दें, ताकि आपको हर दिन नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो ये जो पॉन्ड देख रहे हो दोस्तों, इसे मैंने बनाना सिखाया है, आप लोग जाके देख सकते हो। मैंने सभी तरीके के मछली की ब्रीडिंग दिखाया है, वो चाहे गप्पी हो, मॉली हो, बैलून मॉली हो, रेड मॉली हो, या फिर शॉर्ट टेल मॉली हो, या बेटा फिश हो, सभी का ब्रीडिंग का वीडियो मेरे चैनल में दिया हुआ है। और ग्लो टेट्रा जिसे कहते हैं उसका भी ब्रीडिंग का वीडियो दिया हुआ है। और ये सब जो देख रहे हो दोस्तों, ये मेरा फीमेल बेटा फिश है। इसे भी मैंने विदाउट ऑक्सीजन, विदाउट ग्लास के एक साथ रखा है दोस्तों। देख सकते हो ये बच्चे हैं, एक छोटा सा रह चुका है। और ये जो बड़े-बड़े देख रहे हो दोस्तों, ये मेरा ब्रीडिंग से तैयार किया हुआ फीमेल बच्चा है दोस्तों। और इसका मेल सभी मेरे घर के अंदर है, यानी इंडोर सेटअप में है। ये देख सकते हो दोस्तों कितने प्यारे प्यारे कलर हैं बेटा फिश का। तो बहुत जल्द मैं इसकी ब्रीडिंग दिखाऊंगा, क्योंकि इसके जो पेट में अब अंडे आने लगे हैं और ये अच्छे से लोड हो चुका है। देख सकते हो दोस्तों, साइज देख सकते हो। सभी के सभी मछलियाँ मेरे छत के ऊपर है और मैं छत पे ही मछली पालता हूँ। आप लोग के पास अगर aquarium नहीं है तो इस तरीके का पॉन्ड बना के आप मछली पाल सकते हो। तो अगर आप लोगों को इस वीडियो को देखना है, सीखना है, तो आप मेरे चैनल में जा सकते हो। और ये देखिए दोस्तों, ये मेरा Turtles है, कुछ दिन पहले लाया था और इसका ग्रोथ देख सकते हो दोस्तों, ये पूरा एक हाथ के बराबर हो चुका है। और इसका ग्रोथ जस्ट एक से डेढ़ महीना होता होगा। ये इसमें एक मेल और एक फीमेल है, आप लोग कलर से भी पहचान सकते हो। और अगर आप लोग बोलोगे तो मैं इसका मेल फीमेल का आइडेंटिफाई का वीडियो ज़रूर डाल दूंगा। तो ये वीडियो कैसा लगा दोस्तों कमेंट ज़रूर कर रहे हैं। और।